Welcome to next exam. आज है 23 मई 2022 और 23 मई 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में anthony albanese किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो anthony albanese ये अभी ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बन गए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं ऑस्ट्रेलिया की लेबर पार्टी के नेता anthony albanese और यही अब ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अब ऑस्ट्रेलिया, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और अब ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री यही बन गए हैं, anthony albanese. अच्छा, अभी फ्रांस की भी नई प्रधानमंत्री बनी है, उनका नाम क्या है? Elizabeth Borne. अभी मार्कोस जूनियर ने फिलीपींस के राष्ट्रपति का चुनाव जीता था। रोड्रिगो चाफ्स ये कोस्टारिका के राष्ट्रपति चुने गए हैं। यू सुक योल ये साउथ कोरिया के तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति बने हैं। रॉबर्ट गोलोब ये स्लोवेनिया के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। पैट्रिक अची ये आइवरी कोस्ट के नए प्रधानमंत्री बने हैं। शहबाज शरीफ, इनका नाम मैंने आपको बता दिया है कई बार, ये पाकिस्तान के तेईसवें नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं। सरदार बर्डीमुखामेदोव ये तुर्कमेनिस्तान के नए राष्ट्रपति चुने गए। कैटलिन नोवाक ये हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। गेब्रियल बोरिक फॉन्ट ये चिली के सबसे युवा राष्ट्रपति बने हैं। विक्टर ऑर्बान ये चौथी बार हंगरी के प्रधानमंत्री चुने गए। और माल्टा के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? रॉबर्ट अबेला। तो ये अभी रिसेंट प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट बने हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जे सेवन देशों ने किसे वित्तीय सहायता प्रदान करने की मंजूरी दी है? तो जे सेवन देशों ने अभी यूक्रेन को वित्तीय सहायता प्रदान करने की मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब यूक्रेन, तो यह है मैप में यूक्रेन। यूक्रेन की कैपिटल क्या है? कीव। यूक्रेन की करेंसी क्या है? यूक्रेनी हर्वेनिया। और यूक्रेन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? वोलोडिमिर जेलेंस्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने शत प्रतिशत विद्युतीकरण का लक्ष्य हासिल किया है? तो अभी गोवा ने शत प्रतिशत विद्युतीकरण का लक्ष्य हासिल किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और गोवा हर घर को जल कनेक्शन देने वाला भी पहला राज्य बना है। अब गोवा, तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत। और गोवा के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई। अभी बारहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप की शुरुआत गोवा में हुई थी। गोवा के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं जसपाल सिंह। रेबीज मुक्त घोषित होने वाला भारत का पहला राज्य बना है गोवा। पहला एल्कोहल म्यूजियम अभी गोवा में खुला है। गोवा में बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटेगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, मोलम नेशनल पार्क है, इसे भगवान महावीर नेशनल पार्क कहते हैं। अच्छा, डॉक्टर सलीम अली पक्षी विहार भी गोवा में है। यहाँ पे कंफ्यूजन होता है, ध्यान रखना, डॉक्टर सलीम अली पक्षी विहार गोवा में है। और अगर आपसे पूछ ले कि डॉक्टर सलीम अली नेशनल पार्क कहाँ है, तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। अच्छा, गोवा के मुख्य न्यायाधीश कौन है? दीपंकर दत्ता। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम ये कहाँ पे है? ये गोवा में है, इसे फतोर्दा स्टेडियम कहते हैं। और तिलक मैदान स्टेडियम भी गोवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पेटीएम ने किसे अपने एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी पेटीएम ने फिर से विजय शेखर शर्मा को अपने एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब पेटीएम, तो पेटीएम की स्थापना कब हुई थी? 2010 में। पेटीएम का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नोएडा में। और पेटीएम के अब फिर से एमडी एंड सीईओ तो यही बन गए हैं, विजय शेखर शर्मा। अच्छा, यहाँ पे एक नाम लिखा है विनायक पाई, ये टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड के नए एमडी एंड सीईओ बने हैं। एक नाम ये लिखा है ज्ञानेश भारती, ये यूनिफाइड एमसीडी, जो दिल्ली में तीन एमसीडी थी उनको मिला के एक एमसीडी बना गई है, उसी यूनिफाइड एमसीडी के नए कमिश्नर बने हैं। अच्छा, अभी निधि छिब्बर सीबीएसई की नई अध्यक्ष नियुक्त हुई। संजय बजाज ये सीआईआई के अध्यक्ष बने हैं। टेम्पलटन पुरस्कार 2022 से फ्रैंक विल्जेक को सम्मानित किया गया।
एयर इंडिया के एमडी एंड सीईओ के रूप में कैंपबेल विल्सन को नामित किया गया है और राजेश उन्नी को मैरीटाइम एंटी करप्शन नेटवर्क का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की पाँच दिवसीय वार्षिक बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेंगे? तो हमारे केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल। ये अभी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की पाँच दिवसीय वार्षिक बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और ये वार्षिक बैठक कहाँ पे होगी? स्विट्जरलैंड के दावोस में। अब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना कब हुई थी? 1971 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? क्लाउस श्वाब। कौन है? क्लाउस श्वाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में द ग्रेट गामा की 144वीं जयंती कब मनाई गई? तो द ग्रेट गामा ये अमृतसर में जन्मे पहलवान गुलाम मोहम्मद बख्श बट को कहा जाता है और इनकी अभी 144वीं जयंती 22 मई को मनाई गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं द ग्रेट गामा। इनका एक्चुअल नाम क्या है? गुलाम मोहम्मद बख्श भट्ट। ये अपने बावन साल के करियर में एक भी बार हारे नहीं थे और इनको रुस्तम ए हिंद की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने कितने लाख से अधिक जमा या निकासी के लिए पैन और आधार अनिवार्य किया है? तो अभी सरकार ने एक वित्त वर्ष में 20 लाख रुपए से अधिक जमा या निकासी पर पैन कार्ड और आधार कार्ड अनिवार्य किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। वैसे डेली लिमिट क्या है? डेली लिमिट यह है पचास हजार की। अगर आप पचास हजार रुपए से ज्यादा निकालते हो या जमा करते हो तब आपसे पैन कार्ड या आधार कार्ड मांगा जाता है। अब ये नई लिमिट लगा दी गई कि आप पूरे फाइनेंस ईयर में 20 लाख रुपए से ज्यादा जमा या निकासी करोगे तो आपको पैन कार्ड या आधार कार्ड देना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष टेलीस्कोप के साथ दुनिया के लिए रहने योग्य ग्रह की खोज की योजना बनाई है? तो अभी चीन ने अंतरिक्ष टेलीस्कोप के साथ दुनिया के लिए पहले रहने योग्य ग्रह के खोज की योजना बनाई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब चीन, तो ये है मैप में चीन। चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चीन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अच्छा, अभी चीन ने जोंगजिंग सिक्स डी उपग्रह को अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक लॉन्च किया। विश्व में सोने का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश बना है चीन। और चीन में अभी जो बीजिंग ओलंपिक हुए थे इसमें नॉर्वे टॉप पर रहा था, जर्मनी सेकंड पे था और चीन थर्ड पे था।
चीन के वैज्ञानिकों ने धरती पर ही कृत्रिम चंद्रमा बनाया है। अच्छा, चीन ने अभी वेइडोउ नाम के नेविगेशन सैटेलाइट का सफलतापूर्वक परीक्षण भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने किस हिमालय पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? तो नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी ने अभी माउंट एवरेस्ट पर 8,823 मीटर की ऊंचाई पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। मौसम संबंधी घटनाओं को स्वचालित रूप से मापने के लिए ये विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में wealth management platform wealth desk को कौन खरीदेगा? तो अभी फोन पे 50 मिलियन डॉलर में wealth management platform wealth desk को खरीदेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, फोन पे। तो फोन पे की स्थापना कब हुई थी? 2015 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? समीर निगम। कौन है? समीर निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा bank Ageas Federal Life Insurance में अपना एक चौथाई शेयर बेचेगा? तो अभी IDBI bank Ageas Federal Life Insurance में अपना एक चौथाई शेयर बेचेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आईडीबीआई बैंक इसकी स्थापना कब हुई? 1964 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? एम आर कुमार। कौन है? M R Kumar. Next question है, हाल ही में वित्त वर्ष 2022 में भारत को कितने अरब डॉलर का एफडीआई प्राप्त हुआ है? तो फाइनेंस ईयर 2022 में अपने देश भारत को 83.57 अरब डॉलर का एफडीआई प्राप्त हुआ है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एफडीआई क्या होता है? कई बार मैंने आपको बताया है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जो विदेशी कंपनियां अपने देश में आके इन्वेस्ट करती हैं उसे हम एफडीआई कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा वैश्विक 2000 सार्वजनिक कंपनियों की सूची जारी की गई? तो अभी फोर्ब्स के द्वारा वैश्विक 2000 सार्वजनिक कंपनियों की सूची जारी की गई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये जो सूची जारी की गई है ये चार मापदंडों पर रैंक की गई है। ये चार मापदंड कौन से हैं? बाजार मूल्य, बिक्री, लाभ और संपत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने घोषणा की है कि भारत टीबी के लिए भारत में निर्मित स्किन टेस्ट शुरू करेगा? तो हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मंडाविया। इन्होंने अभी घोषणा की कि भारत भारत में निर्मित स्किन टेस्ट शुरू करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने यूएई टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल की है? तो अभी अडानी ग्रुप ने यूएई टी ट्वेंटी लीग में फ्रेंचाइजी हासिल की, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में विपिन सांगी किस राज्य के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो अभी उत्तराखंड के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने विपिन सांगी, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट्स का आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन 2022 कहां आयोजित किया जाएगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next exam सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.